नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त जय कुमार, जो आपके अपने चैनल नो your stocks में आपका स्वागत करता है। फ्रेंड्स, आज हम बात करने जा रहे हैं vivanta के बारे में, क्योंकि vivanta industries limited ने अपना September quarter का रिजल्ट प्रेजेंट कर दिया है। तो आज के दिन ही इस कंपनी ने अपना रिजल्ट प्रेजेंट किया है और आप यहां देख सकते हैं 6 अक्टूबर 2022 आपके सामने प्रेजेंट हो रहे हैं और आज के दिन ही इन्होंने अपने रिजल्ट को प्रेजेंट किया है। तो चलिए देखते हैं कि ये कंपनी अपने September quarter के रिजल्ट में किस तरह के डेटा को प्रेजेंट किया है। फ्रेंड, इस कंपनी ने अपने दोनों डेटा को प्रेजेंट किया है, स्टैंड अलोन को भी और कंसोलिडेटेड को भी, लेकिन हम इस कंपनी के सिर्फ और सिर्फ कंसोलिडेटेड डेटा को ही पिक करेंगे। फ्रेंड्स, आपके सामने इस कंपनी के कंसोलिडेटेड डेटा प्रेजेंट हो रहे हैं और ये इस कंपनी के मेजर डेटा हैं। तो इस कंपनी के इस डेटा को हम पिक किए हैं और ये जो फिगर आपके सामने प्रेजेंट हो रहे हैं ये इन लाख में प्रेजेंट हो रहे हैं, तो आप इसे इन लाख में ही कंसीडर करेंगे। फ्रेंड, इस कंपनी ने जो अपना टोटल इनकम पोस्ट किया है इस क्वार्टर में वो सतहत्तर लाख चालीस हज़ार का, जबकि पिछले क्वार्टर में इनका जो टोटल इनकम था वो ग्यारह लाख उनसठ हज़ार का, जबकि पिछले ईयर इसी क्वार्टर में इन्होंने अपना जो टोटल इनकम पोस्ट किया था वो इक्यावन लाख पैंतीस हज़ार का। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ देख सकते हैं कि अगर आप कंपैरिजन करेंगे ईयर ऑन ईयर तो भी इसमें गजब का उछाल देखने को मिला है और अगर आप कंपैरिजन करेंगे क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो भी इनके प्रॉफिट में, it means इनके नेट इनकम में गजब का उछाल देखने को मिला है। वहीं अगर बात करेंगे इस कंपनी के एक्सपेंसेस की, तो फ्रेंड इस कंपनी ने जो अपना टोटल एक्सपेंस पोस्ट किया है इस क्वार्टर में वो ग्यारह लाख अंठावन हज़ार का, जबकि पिछले क्वार्टर में इनका जो टोटल एक्सपेंस था वो आठ लाख चौंसठ हज़ार का, जबकि पिछले ईयर इसी क्वार्टर में इस कंपनी ने जो अपना टोटल एक्सपेंस पोस्ट किया था वो तेईस लाख दो हज़ार का। तो फ्रेंड्स, यहाँ देख सकते हैं कि कंपनी का यहाँ एक्सपेंस अवश्य डिक्रीज हुआ है, लेकिन इनका जो टोटल इनकम है उसमें किसी भी तरह की कोई भी गिरावट दर्ज नहीं हुई है और कंपनी का नेट इनकम इंप्रूव किया है। तो फ्रेंड्स, ऐसा रेयर ही देखने को मिलता है कि इनका अगर एक्सपेंस कम हो रहा है तो इनका जो टोटल इनकम है, it means इनका जो इनकम है उसमें इजाफा बहुत ही कम देखने को मिला है। वहीं अगर इनके कोर बिजनेस की बात करेंगे तो फ्रेंड्स, ये कंपनी अपना जो टोटल रेवेन्यू जनरेट किया है इस क्वार्टर में वो अपने कोर बिजनेस से किया है, ना कि अदर बिजनेस से। तो इनका यहाँ जो परफॉर्मेंस है वो बहुत ही बेहतर देखने को मिला है। तो चलिए अब देखते हैं कि ये कंपनी अपना टोटल नेट प्रॉफिट कितना प्रेजेंट किया है। तो फ्रेंड्स, इस कंपनी ने जो अपना टोटल नेट प्रॉफिट प्रेजेंट किया है इस क्वार्टर में, आप देख सकते हैं कि पैंसठ लाख बिरासी हज़ार का, जबकि पिछले क्वार्टर में इनका जो टोटल नेट प्रॉफिट था वो केवल दो लाख पंचानवे हज़ार का, जबकि पिछले ईयर इसी क्वार्टर में इस कंपनी ने जो अपना टोटल नेट प्रॉफिट पोस्ट किया था वो अट्ठाईस लाख तैंतीस हज़ार का। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि कितना बड़ा उछाल इस कंपनी ने अपने नेट प्रॉफिट में दर्ज किया है। अगर आप कंपेरिजन करेंगे ईयर ऑन ईयर तो भी इसमें गजब का उछाल देखने को मिला है और अगर आप कंपेरिजन करेंगे क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो भी इनके नेट प्रॉफिट में गजब का उछाल देखने को मिला है। इसके अलावा फ्रेंड्स, अगर आप इसके ईपीएस की बात करेंगे, it means earning per share की, तो उसमें भी गजब का उछाल देखने को मिला है, क्योंकि इस क्वार्टर में इस कंपनी का जो अर्निंग पर शेयर है वो इम्प्रूव करता है और छियासठ पैसे का इनका अर्निंग पर शेयर हो जाता है, जबकि पिछले क्वार्टर में इनका जो अर्निंग पर शेयर था वो सिर्फ और सिर्फ तीन पैसा का था, जबकि पिछले ईयर इसी क्वार्टर में इस कंपनी का जो अर्निंग पर शेयर था वो सिर्फ और सिर्फ अट्ठाईस पैसे का था। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ देख सकते हैं कि कंपनी ने जो अपना नेट प्रॉफिट इंक्रीज किया है उसी का परिणाम है कि इनका जो अर्निंग पर शेयर है वो आगे की तरफ मूव करते हुए दिखी है, क्योंकि अर्निंग पर शेयर किसी भी कंपनी के जो काउंट होते हैं वो सिर्फ और सिर्फ नेट प्रॉफिट को ही ध्यान में रख के कैलकुलेशन की जाती है। फ्रेंड, इस कंपनी ने अपने इन्वेस्टर को अभी तक ना तो कोई डिविडेंड अनाउंस किया है, ना कोई बोनस अभी तक दिया है और ना ही इन्होंने अपने स्टॉक को स्प्लिट किया है। तो फ्रेंड्स, रही बात कि इसमें क्या मूवमेंट देखने को मिलेगा, तो फ्रेंड्स कल का दिन इसके लिए बहुत ही खास होने जा रहा है और डेफिनेटली ये कंपनी आज लॉस में ओपन किया है और क्लोजिंग भी लॉस में हुई है। It means इसमें लोअर सर्किट है। डेफिनेटली इस रिजल्ट के बाद कंपनी में एक गजब का उछाल आपको देखने को भी मिल सकता है।
फ्रेंड्स, इस चैनल पे रिजल्ट के बारे में अपडेट की जाती है और आप मॉर्निंग में ही जान जाएंगे कि आज किस कंपनी के रिजल्ट आने वाले हैं। उसके बाद जब कंपनी रिजल्ट प्रेजेंट करती है तो सबसे पहले इस चैनल पे रिजल्ट के बारे में फ्लैश की जाती है कि इस कंपनी का रिजल्ट कैसा रहा है। तो इस चैनल पे आप सबसे पहले रिजल्ट की जानकारी ले सकते हैं कि आपके स्टॉक का रिजल्ट किस तरह का रहा है। तो फ्रेंड्स, जो लोग अभी तक इस चैनल से नहीं जुड़े हैं वो सब्सक्राइब के लाल बटन को क्लिक करके इस चैनल से जुड़ जाएं।
तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। आपका दिन शुभ हो।